Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रेडिंग के पांच गोल्डन रूल्स की। तो देखिए, ये जो पांच गोल्डन रूल मैं आपको आज बताने वाला हूं, ये अपने आप में एक ट्रेडिंग फ्रेमवर्क है। मींस अगर आप इन पांच रूल्स को फॉलो करते हो तो ये एक फिल्टर का काम करेंगे जो कि आपकी हेल्प करेंगे एक सही ट्रेड तक पहुंचने में। देखिए, ट्रेड सिलेक्शन है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप सही ट्रेड ले रहे हो उस मार्केट कंडीशन में। और अगर इन पांच रूल्स को आप फॉलो करते हो तो ये पांच रूल आपकी हेल्प करेंगे उस सही ट्रेड तक पहुंचने में कि इस मार्केट कंडीशन में आपको ये ट्रेड लेना चाहिए। तो आपका ट्रेड सिलेक्शन है वो सही हो जाएगा इन पांच रूल्स को फॉलो करने के बाद। तो ये मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूं कि अगर आप ये पांच रूल फॉलो करते हो तो आपकी ट्रेडिंग जर्नी है वो एक अलग लेवल पर पहुंचेगी, आपकी ट्रेडिंग सक्सेस को कोई नहीं रोक सकता। तो यहाँ पे अब मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये वीडियो कितना ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। तो इस वीडियो को पूरे फोकस और अटेंशन के साथ आप देखिए, क्योंकि इसमें जो पांच रूल मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये आपके बहुत काम आने वाले हैं। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधा शुरू करता हूं वीडियो को और ये एक एक करके पांचों रूल्स आपको बताता हूं। तो देखिए, ये जो पांच रूल मैं आपको बताने वाला हूं ये कोई अलग अलग रूल नहीं है, ये एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक फिल्टर का काम करेंगे, एक सही ट्रेड तक आपको पहुंचाएंगे। तो इस वजह से इनकी नंबरिंग है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है कि फर्स्ट पॉइंट आपका क्या होना चाहिए, दूसरा क्या होना चाहिए, क्योंकि ये एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। तो इस वजह से ये पांचों पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूं इनको इसी नंबरिंग में आपको फॉलो करना है। चलिए, तो ये पांचों रूल्स क्या है ये मैं आपको बता देता हूं वन बाय वन करके। हालांकि हर एक रूल को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। देखिए, अगर आप चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं तो ऑब्वियसली आप इस वीडियो को पूरा देखोगे, लेकिन अगर आप थंबनेल देख के आए हो तो मैं पहले आपको ये पांचों पॉइंट्स बता देता हूं फटाफट, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको वीडियो देखना है या नहीं। तो इस वजह से पांच पॉइंट क्या है ये मैं आपको जल्दी से बता देता हूं एक बार। तो देखिए, ये पांच पॉइंट्स हैं: trade small quantity with high probability of profit in liquid stock and options using the right strategy and as many times as you can. ये पांच पॉइंट्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। और जैसा कि मैंने आपको बोला, मैं आपको दावे के साथ ये कह सकता हूं कि अगर आप इन पांच पॉइंट्स को फॉलो करते हो तो they will lead you to the right trade, और आपकी ट्रेडिंग की जो सक्सेस है उसकी गारंटी मैं आपको दे सकता हूं अगर आप डिसिप्लिन के साथ इन पांच ट्रेड्स को फॉलो करते हो तो। देखिए, बहुत बड़ी स्टेटमेंट मैं आपको बोल रहा हूं कि अगर आप ये पांच पॉइंट फॉलो करते हो तो ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि ट्रेडिंग में आपको सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। चलिए, तो ये पांच पॉइंट है जो मैंने आपको बता दिए हैं और आज के इस वीडियो में हम इन्हीं पांच पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके। तो चलिए सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं, trade small positions. Trade small position का मतलब क्या हो गया कि आपका लोट साइज है वो छोटा होना चाहिए, आपकी पोजीशन साइजिंग है वो छोटी होनी चाहिए। पोजीशन साइजिंग आपकी कभी भी ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, चाहे आप ऑप्शन बाइंग करते हो चाहे आप option selling करते हो। छोटी पोजीशन साइजिंग का मतलब क्या हो गया, जब आपका लोट साइज कम होगा, जब आपकी पोजीशन साइजिंग है वो छोटी होगी, तो अगर मार्केट आपके अगेंस्ट भी मूव करता है तो आपका लॉस ऑफ कैप रहेगा। अब देखिए पोजीशन साइजिंग है, ये रिस्क मैनेजमेंट का एक पार्ट है। रिस्क मैनेजमेंट के अंडर पोजीशन साइजिंग आती है। तो आपकी कैपिटल कितनी है उसके अकॉर्डिंग आपकी पोजीशन साइज है वो डिसाइड होती है। अब आपका सवाल होगा कि मेरी कैपिटल के अकॉर्डिंग और मेरी पोजीशन साइजिंग क्या होनी चाहिए। तो देखिए इस पर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने बताया है कि आपकी कैपिटल है उसके अकॉर्डिंग आपको कितने लोट्स ट्रेड करने चाहिए। तो ये ऊपर मैंने लिंक दे दिया है, इस वीडियो में मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है कि आपकी पोजीशन साइजिंग है वो क्या होनी चाहिए आपकी कैपिटल के अकॉर्डिंग। तो ये आप देख सकते हो। तो सबसे पहला पॉइंट है कि पोजीशन साइजिंग है वो आपकी स्मॉल होनी चाहिए। तो ठीक है, ये तो आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे कितने लोट ट्रेड करने हैं। उसके बाद पॉइंट आता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा होनी चाहिए। मैंने आपको बोला ना कि पांचों पॉइंट हैं, ये अपने आप में एक फिल्टर का काम करेंगे। तो सबसे पहले आपका लोट साइज है वो आपने चेक कर लिया कि लोट साइज मुझे बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं करने हैं, मेरी जो कैपिटल है उसके अकॉर्डिंग ही मुझे लोट साइज ट्रेड करने हैं। तो लोट साइज आपको कितना ट्रेड करना है वो आपने डिसाइड कर लिया, पहला पॉइंट हो गया। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की। दूसरा पॉइंट क्या है कि आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा होनी चाहिए। जहां पे आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कम है वहां पे आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको वही ट्रेड लेने हैं जहां पे प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस या प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा हो। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है ज़्यादा कहाँ पे मिलेगी? तो देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट ज़्यादा होती है option selling में। जब आप ऑप्शन बाइंग करते हो वहाँ पे प्रोबेबिलिटी है वो कम होती है, लेकिन option selling में प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा होती है। तो आपको option selling की तरफ जाना चाहिए। इसीलिए हम option selling की तरफ इंक्लाइंड होते हैं क्योंकि वहां पे प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा होती है, लेकिन साथ ही वहां पे रिस्क है वो भी अनलिमिटेड होता है। तो इस वजह से मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि एडजस्टमेंट आपको ज़रूर आने चाहिए, ताकि आप ऑप्शन सेल करके अगर काम करते हो तो वहां पे अगर आपकी पोजीशन फंसती है तो आप एडजस्टमेंट करके और उस पोजीशन को संभाल पाओ। तो एडजस्टमेंट आना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एडजस्टमेंट नहीं आते हैं तो आपको option trading नहीं करनी चाहिए। तो दूसरा पॉइंट क्या है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो मेरी ज़्यादा होनी चाहिए, और ये मैं ज़्यादा किस तरह से रख सकता हूँ option selling स्ट्रेटजीज की तरफ जाके। तो पहला पॉइंट था कि पोजीशन साइज है वो कम रखनी है, दूसरा है प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा रखनी है। तो पोजीशन साइज मैं कम रख रहा हूँ मतलब लोट साइज मैं कम ट्रेड कर रहा हूँ, और कहाँ पे ट्रेड कर रहा हूँ option selling में। तो शुरू के दो पॉइंट मुझे क्या बता रहे हैं कि लोट साइज कितना है वो मुझे पता लग गया, और option selling मुझे करनी है वो मुझे पता लग गया। शुरू के दो पॉइंट में ये हो गया। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, और तीसरा पॉइंट ये है कि आपको लिक्विड स्टॉक और ऑप्शंस में ट्रेड करना है कि जहां पे लिक्विडिटी अच्छी हो वहीं पे आपको ट्रेड करना है, आपको कहीं पे भी एंटर नहीं कर जाना है। अगर आप इलिक्विड मार्केट में एंटर करते हो तो वहां पे एंटर तो आप कर गए, अब बाहर आप कैसे आओगे? बाहर आप अपनी मर्जी से नहीं आ सकते। Now you are on the mercy of the market. अब मार्केट जब चाहेगा तब आप बाहर आओगे, आप अपनी मर्जी से बाहर नहीं आ सकते। तो इस वजह से इलिक्विड मार्केट में आपको कभी भी ट्रेड नहीं करना है। ये एक हिडन एनिमी है जिसको हम बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, लेकिन करना चाहिए, क्योंकि इलिक्विड मार्केट में जो एक बार फंस गया अब वो मार्केट की मर्जी से बाहर आएगा, अब उसकी खुद की मर्जी नहीं है, चाहे उसको प्रॉफिट हो रहा हो चाहे लॉस हो रहा हो, अब वो मार्केट की मर्जी पे है। जब मार्केट उसे अलाउ करेगा तभी वो वहां से बाहर निकल सकता है। तो ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि मैं लिक्विड मार्केट में ट्रेड कर रहा हूं। तो ये हो गया आपका तीसरा पॉइंट। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट की, और चौथा पॉइंट है यूजिंग द राइट स्ट्रेटजी, कि आपकी जो स्ट्रेटजी सिलेक्शन है वो सही होनी चाहिए। अब राइट स्ट्रेटजी का मतलब क्या हो गया? देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या था कि आपका लोट साइज है वो कम होना चाहिए। पहले पॉइंट ने मुझे यह बता दिया कि मेरी पोजीशन साइजिंग कितनी होनी चाहिए, मुझे कितने लोट ट्रेड करने हैं। दूसरे पॉइंट ने मुझे यह बता दिया कि मुझे option selling करनी है क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो वहां पे ज्यादा है। और तीसरे पॉइंट ने मुझे यह बताया कि मुझे कहां पे ट्रेड करना है, कौन से इंस्ट्रूमेंट को ट्रेड करना है, मुझे रिलायंस को ट्रेड करना है, निफ्टी को ट्रेड करना है, बैंक निफ्टी को ट्रेड करना है या कोई एक्स वाई जेड और स्टॉक को ट्रेड करना है। क्यों? क्योंकि जहां पे लिक्विडिटी होगी वहां पे मुझे ट्रेड करना है, ये मुझे तीसरा पॉइंट बता रहा है। तो जहां पे लिक्विडिटी होगी मैं वहीं पे जाऊंगा, जहां लिक्विडिटी नहीं होगी उन पर मैं क्रॉस कर दूंगा, वो मेरे काम की चीज नहीं है। तो तीसरे पॉइंट ने मुझे यह बता दिया कि मुझे कौन सा इंस्ट्रूमेंट ट्रेड करना है। अब चौथा पॉइंट आता है और चौथा पॉइंट हमें यह बताता है कि हमें कौन सी स्ट्रेटजी के थ्रू वो ट्रेड लेना है। अब देखिए स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। आपने सारी चीज़ डिसाइड कर ली, आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि मेरा लोट साइज क्या होगा, आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि मैं ऑप्शन को सेल करूंगा, और आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर मैं option selling करूंगा। लेकिन करोगे कैसे, कौन सी स्ट्रेटजी के थ्रू करोगे, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो स्ट्रेटजी आपकी कौन सी होनी चाहिए? देखिए सही स्ट्रेटजी सेलेक्ट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी कम है और वहां पे आप एक स्ट्रैंगल या स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो तो वो एक गलत स्ट्रेटजी है। इस इन्वायरमेंट में वो एक गलत स्ट्रेटजी है। अगर आप उसको ट्रेड करते हो तो you will lose your money. तो वो सही स्ट्रेटजी नहीं है इस मार्केट इन्वायरमेंट में। वहीं पे अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी है वो ज़्यादा है और आप एक कैलेंडर स्प्रेड को ट्रेड करते हो वहां पे, तो ये भी सही स्ट्रेटजी नहीं है, क्योंकि कैलेंडर स्प्रेड है ये एक लो विक्स स्ट्रेटजी है। और अगर आप इसको हाई विक्स में ट्रेड करते हो तो आपका स्ट्रेटजी सिलेक्शन है वो गलत है, आप गलत स्ट्रेटजी को गलत टाइम पे ट्रेड कर रहे हो। तो इस वजह से आपका जो भी व्यू है उसको उस मार्केट कंडीशन में किस स्ट्रेटजी के थ्रू मुझे प्ले करना है ये आपको जरूर पता होना चाहिए। और चौथा पॉइंट है, ये आपको यही बताता है कि कौन सी स्ट्रेटजी आपको यहाँ पे ट्रेड करनी है। तो पहले पॉइंट में मुझे यह पता लग गया कि मेरी पोजीशन साइजिंग है वो छोटी होनी चाहिए। दूसरे पॉइंट में मुझे यह पता लग गया कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज़्यादा होनी चाहिए, इसलिए मैं option selling की तरफ जाऊंगा। तीसरे पॉइंट में मुझे यह पता लग गया कि मुझे कौन सा इंस्ट्रूमेंट ट्रेड करना है और ये कैसे पता लगा, लिक्विडिटी के बेसिस पे। और चौथे पॉइंट में मुझे यह पता लग गया कि अब इस व्यू को मैं कौन सी स्ट्रेटजी के थ्रू प्ले करूंगा, सही स्ट्रेटजी मैंने चूज कर ली। और अब पांचवा पॉइंट ये है कि trade it as many times as you can, कि जब आप सही स्ट्रेटजी को चूज कर लेते हो उसके बाद उसको जितनी बार आप ट्रेड कर सकते हो उतनी बार ट्रेड कीजिए। अब आपका सवाल होगा कि इसके पीछे का लॉजिक क्या है, कि शुरू के जो चार पॉइंट है वो तो समझ में आ गए, लेकिन पांचवें पॉइंट का मतलब नहीं समझे कि trade as many times as you can, इसका मतलब क्या हो गया।
तो देखिए, इसका मतलब यह है कि आपका सैंपल साइज बड़ा होना चाहिए। सैंपल साइज बड़ा होने का मतलब क्या हो गया? देखिए, मैंने रिसेंटली एक वीडियो डाला था लो ऑफ लार्ज नंबर के बारे में कि लो ऑफ लार्ज नंबर क्या होता है। लो ऑफ लार्ज नंबर ये कहता है कि जब हम सैंपल साइज को बढ़ा देते हैं तो जो एक्चुअल प्रोबेबिलिटी है वो प्ले आउट होती है। यहाँ पे हमारी प्रोबेबिलिटी कितनी है? देखिए, मैंने आपको बोला कि high probability of profit trade से आपको लेने हैं जहां पे आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो ज्यादा हो। लेट से आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो 70% है। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर आप 10 ट्रेड लेते हो तो सात में आपको प्रॉफिट होगा और तीन में आपको लॉस होगा। अब जरूरी तो नहीं है कि शुरू के जो 10 ट्रेड हैं उसमें सात में आपको प्रॉफिट और तीन में लॉस हो। हो सकता है शुरू के 10 ट्रेड में आपको तीन में ही प्रॉफिट हो और सात में आपको लॉस हो जाए। लेकिन अगर आप सैंपल साइज बढ़ाते हो, आप 1000 ट्रेड लेते हो, तो वहां पे लो ऑफ लार्ज नंबर है that will come into play और आपके जो प्रॉफिटेबल ट्रेड्स हैं वो 700 के आसपास होंगे और आपके लॉस मेकिंग ट्रेड्स हैं वो 300 के आसपास होंगे। तो लो ऑफ लार्ज नंबर है वो तब काम करता है जब सैंपल साइज बड़ा हो, और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट वाले ट्रेड्स आप लीजिए और ज्यादा से ज्यादा लीजिए ताकि आपकी जो प्रोबेबिलिटी है वो प्ले आउट हो, और प्रोबेबिलिटी है वो आपके फेवर में है क्योंकि आप हायर प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट वाले ट्रेड ले रहे हो। तो इस वजह से अब आपको सैंपल साइज बढ़ाना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड लेने हैं ताकि वो प्रोबेबिलिटी है वो आपके फेवर में प्ले आउट हो। तो इस वजह से पांचवा पॉइंट ये है कि take as many trades as you can. चलिए, तो ये पांच गोल्डन रूल हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए, और जैसा कि मैंने आपको बोला आई कैन गारंटी यू कि अगर आप डिसिप्लिन के साथ इन पांचों रूल्स को फॉलो करते हो तो आपकी ट्रेडिंग जर्नी है वो एक अलग लेवल पे पहुंचेगी, आपकी ट्रेडिंग सक्सेस को कोई नहीं रोक सकता। तो आज जो चीजें मैंने आपको बताई हैं ये बहुत ज्यादा जरूरी हैं, इनको कोशिश कीजिए अपनी ट्रेडिंग में इंप्लीमेंट करने की। एक दिन में करोगे तो नहीं हो पाएगा क्योंकि ट्रेडिंग में एक हैबिट जनरेट हो जाती है, उस हैबिट के अकॉर्डिंग हम ट्रेड करना शुरू कर देते हैं। तो एक दिन में तो नहीं होगा, लेकिन आप कोशिश कीजिए इसको इंप्लीमेंट करने की क्योंकि बहुत काम की चीज़ है। और जब आप इसको पाँच छः महीने लगातार अपनी ट्रेडिंग में करोगे तो आपको रिजल्ट दिखना शुरू होंगे and then you will see the difference. अगर आप दो दिन करोगे, सात दिन करोगे तो आपको कोई डिफरेंस नहीं नजर आएगा। अगर इसको आप एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए करते हो तो आपको ये रिजल्ट दिखना शुरू होंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया ये एक रियलिटी चेक है, मैंने आपको बता दिया है, लेकिन करना ये थोड़ा मुश्किल है। तो इस वजह से डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप आउट ऑफ मोटिवेशन ये करोगे तो ज़्यादा दिन कंटिन्यू नहीं कर पाओगे, लेकिन डिसिप्लिन के साथ अगर आप करोगे तो इसको लंबे टाइम तक आप कर पाओगे। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आज आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.